कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आप लोग जैसा कि जानते हैं कि पहले से आप लोग पढ़ रहे हैं लग-अलग exam कि आप त्यारी कर रहे होंगे अंडी की त्यारी कर रहे कर रहे हैं तो आप सब के लिए में लेका हा हूँ पृकैब के session मां आपको दूगा वोचैब के session में आपको सब कुछ मिलेगा लेट्वर्वर्ड्स, एंटर्णियम, शिननियम, फ्रेजल वर्ब, सीडियम, एंट्थरिज, मिस्पेल्ट वर्ड्स, कन्फ्यूसिंग वर्ड्स, और वोकैबलरी भी अलग लग तरीके से देखेंगे हम, केटेग्राइज मैनर में भी देखेंगे, रूट वर्ड से देखेंगे, निमोनिक्स से देखेंगे, तो अलग-अलग तरीके से वह कैप भी पढ़ने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इंडिया का लार्जस्ट लर्न आपके लिए हैं, फ्री कॉर्से आप देख पा पाऊगे अच्छे से, लेकर अगर फ्री कॉर्से से अपकी प्रपरेशन नहीं हो पा रहे हैं तो आपको क्या करना हूँ, आपको प्लस सब्स्क्रेप्शन लेना पड़ेगा, यह क्या है, इसके बारा में थोड़ी बात करें इससे परे थोड़ा में अपने बारें मता दूँ, फ्री का मेर इक्स्पिरियंस है, इंगलिस पढ़ाने का अलग-अलग इंस्टिट्उट के साथ मैं इंगलिस पढ़ाया हुआ है, और अलग-अलग अग्जाम्स के लिए मैं इंगलिस पढ़ाता हूँ, जैसे CDS हो इया, आपका इंडिया हो गया, SAC हो गया, CGL, SAC के एक्जाम है, CHSL है, FKAT आपका है, बैंक का पिपर है, तो बैंक वोगेरा के SAC के एक्जाम के लिए भी मैं इंगलिस पढ़ाता हूँ, डिफेंस के एक्जाम के अलावा, तो जैसे कि आप मुझे अभी चैनल पर देख रहे हैं, डिफेंस एक्जाम के इस पर आप मुझे देख पा रहे हैं, और हमारे ही चैनल और है, डिफेंस एक्जाम इंट एम, इसको भी आप सब्सक्राइब कर, इस पर आपको 8-10 minutes के short videos मिलेंगे, 8-10 minutes के short videos क्या concept videos होंगे, को भी चोटा सा concept हो सकता है, जो आपको कम टाइम में समझा आ जा सके और आपको समिझ में भी आ जाए, चोटे-चोटे concept videos होंगे, आपको अलग-अलग subjects के मिलेंगे, जैसा मैंने PQRS के डाले हुए हैं, PQRS को कैसे solve करना चाहिए, उसके मैंने videos डाले हूँ अलग-अलग examples के साथ, अब भी मेरा root words की series वहाँ पर चल रही है, उसके बाद neemonics की भी series आईगी, चलिए सुच, neemonics की series आईगी, वो भी आप देखेंगे, तो चैनल को subscribe जरूर कर लें, अगर आप नए हैं, चैनल पर पहली बारा हैं, तो चैनल को subscribe करेंगे, और बेल आइकन को दबा दें, तो प्लस की जिसे मैं बात कर रहा था आप से, प्लस subscription क्या है, इसका क्या फायदा है, क्या नुकसान है, नुकसान तो कोई नहीं है, देखें, जब आप free course लेते हैं, कहीं से भी लेते हैं, आप free courses, तो आपको free मिलते हैं, सबसे बड़ा advantage free courses का ये रहता है, लेकिन उसे साथ कुछ problems भी आती हैं, क्योंकि there is nothing free in the world, ठीक, तो आपको क्या problems हैंगी, आपको live classes daily मिल रही हैं, नहीं मिल रही हैं, नहीं मिलते हैं जादा तर, तो आपको एक issue होगे, आपको daily classes नहीं मिलेंगी, regular जैसे classes होती हैं, आपकी institutes में, या फिर कहीं भी किसी भी platform पे, वो नहीं मिल पाईएंगी हैं, आपको free courses में, structured courses, यह सबसे बड़ी problem आती है, जैसे free classes होती हैं, तो आपको random कोई भी topic कभी भी पढ़ाया जा सकता है, कोई फिक्स course का structure नहीं होता, कि किस तरीगे से आपको पढ़ाया जाएगा, free courses में जब भी मन करेगा, जो भी educator का, वो पढ़ा के चला जाएगा आपको, तो दिक्कत हो गई है, तो तीसरी क्या problem हाती है, live test और quiz हो गया राके, मतलब चलो हमने पढ़ लिया, study material भी हमको मिल गया, तो फिर mock test देने के लिए दिक्कत हो जाती है, उसके लिए फिर आपको mock test के लिए आलग दूसरी जगे जाना पड़ता है, तो ये सारी problems ना आएं, इस वज़े सान academy ने आपको plus subscription प्रोवाइड करवाने का फैसला लिया है, जिसमें आपको ये paid plan है, जो minimum आपका 400 पर मन से start हो जाता है, ठीक है, तो paid plan है, उसमें क्या होगा, आपको daily लाइब classes मिलेंगी, जिसमें आप educators से आप internet कर पाओगे, उनकिसाद chat box में, आप अपने doubts क्लियर कर सकते हो, ठीक है, और पोल्स अगर अगर अगरा अगरा पोल्स करवाए जाते हैं, इससे कोई question हो गया, MCQ है, multiple choice question है, तो उसमें आपको बोल दिया जाएगा, आप correct answer चूज कर सकते हो, वहाँ leaderboard यान की ranking वगरा भी दिखाता है आपकी, तो आप अपनी rank भी analyze कर सकते हो, daily की आप improve कर पा रहे हो कर पा रहे हो, कर पा रहे हो, courses लेने के बाद, तो उसके बाद structured courses होते हैं, आपके सारे daily live classes लगेंगी, structured courses होंगे, यान की आप proper तरीके से पढ़ाया जाएगा, ऐसे नहीं कोई भी random topic उठा लिया, जो भी educator होगा, वो आपके course के इस तरीके से design करेंगे, कि आप बहुत अच्छी तरह से, और आसानी से चीजों को समझ पाए, तो structured courses आपको मिलेंगे, live test और quiz वगरा भी आपके continuously होते रहते हैं, तो इनमें भी आप participate कर सकते हैं, आपनी preparation को evaluate कर सकते हैं, कि आपकी preparation कितनी अच्छी चल रही है, नहीं चल रही है, आपको मिलेगा, unlimited access से मेरा क्या मतलब है, मान लीजे, आप CDS की तैयारी कर रहे हैं, तो आप categories चूज़ करेंगे CDS, FCAT और CAPF, तो जब आप इस category को चूज़ करके plus subscription लेंगे, तब आपको इस category में जितने भी teacher पढ़ा रहे होंगे, plus courses जिनके भी होंगे, free courses तो आप वैसे देख पाऊगे, बिना किसी subscription के लिए किन अगर आप plus subscription लेते हो, तो जितने भी teachers के plus courses वहाँ चल रहे होंगे, आप सब के courses देख पा रहे होंगे, तो आपको unlimited access मिलेगा, अब उसके लिए करना क्या है, आपको सबसे पहे हैं तो आपको unacademy app को install करना है अपने फोन में, फोन में install करने के लिए play store पे जाएए, वहाँ unacademy learning app सर्च कीजिए, वहाँ आप यह अप दिख जाएगी, यह logo app का, इसको आप अपने फोन में install कर लिए डाउनलोड करके, उसके बाद आपको अपना account बनाना है, इस पे mobile number, email id डालके आप अपना register कर सकते हैं इसमें, register करने के बाद आपको अपनी category या फिर goal चूज़ करना होगा, गोल से क्या मतलब है जिस भी exam के लिए आप तयारी कर रहे हो, जैसे medical exam हो गया, defense का exam हो गया, तो जिस भी exam के लिए आप तयारी करोगे, वहाँ आपको अलग-अलग exams के categories दिख जाएंगी, तो आप जो भी category के लिए तयारी कर रहे हो, जो भी exam के लिए तयारी कर रहे हो आप चूज़ कर लोगे, जैसे मानलो किसी student ने चूज़ कर लिए CDS, FCAT और CIVR, अब उसने choose कर लिए और उसको plus subscription लेना है, तो वह कैसे लिए देखिए, आपके screen पर ऐसे दिखाएगा, तो यह get subscription इस पर आपको click करना पड़ेगा, इस पर click करने के बाद आपके screen पर कुछ ऐसा दिखने लग जाएगा, यानि कि आपको यह duration दिखेगा और उसके सामने अलग-अलग payments लिखेंगी तो यह दिखेंगी आपको तो आपको जो भी duration के लिए subscription लेना है आप वह ले सकते हैं, क्योंकि one month में कोई preparation नहीं होती किसी student की तो आप एक तरियस अपना पैसा waste कर रहे होंगे तो कि आप यह अगर preparation अधूरी ले जाती है तो आपके पैसे आपको value for money नहीं हो पाईगी वह चीज, three months में भी नहीं होती, six months में आप एक बार preparation कर पाऊ लेकिन उस चीज को revise नहीं कर पाऊगी क्योंकि जितना important किसी भी exam की preparation करना हो उतना ही ज्यादा important है उस exam के साथ उस course को जिसको भी आपने पढ़ा है उसको revise करना क्योंकि revision बहुत most important चीज होती है जब आप exam में जा रहे हो 24 months का अगर लेते हैं तो आपको क्या फाइदा मिलेगा उससे कि आप अपने course कर पा रहे होंगे उसके बाद उसका revision कर पा रहे होंगे और फिर भी अगर कोई problem रहे जा पा रही है तो फिर से आप अपने course को revise कर सकते हो दो बार revise कर सकते हो और बहुत सारे नही educators आती रहते हैं तो उनके courses भी आप देख सकते हो अल लग- जब नहीने cause zest अते रहते हैं ध़को बही ही देख सकते हो उनके courses को आप देख लोगे तो अगर अच्छा लगए तो आप से भी पर सकते हो मैं suggest करूँग को 24 months का और minimum आप 12 months का तो ले ही ले अब चलो आपने decide कर लिया कि आपको यह लेना या फिर यह लेना उसके बाद क्या है उसके बाद आपको payment करना होगा अलग payment आपको सामने लिखी ही होगी आपको देख जाएगी अपनी category का code ही तो आपको क्या करना होगा आपको फिर apply code करके एक option वहाँ पर दिखा ही देगा कि apply referral code या फिर do you have a referral code ऐसे कुछ करके आएगा तो आपको क्या करना है वहाँ पर आपको because one यह आपको referral code वहाँ पर apply कर देना है यह code जब आप apply करोगे तो आपको instant 10% के discount मिल जाएगा 10% का आपको instant discount मिलेगा तो यह आप कर सकते हो और discount मिलने के बाद आपका amount जो भी वहाँ पर payable दिखा रहा होगा उस amount में से 10% amount deduct हो जाएगा वो deduct होने के बाद आप बागी जो भी remaining amount है वो pay कर देंगे तो आपका subscription आपको मिल जाएगा अब हमारे साथ टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं हमको सर्च कर सकते हैं defense exam quest और टेलीग्राम पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं और बहुते बचचे ऐसे पूछते हैं हम आपको अन केडिमी पर कैसे सर्च करें हम सर्च नहीं कर प्रोफाइल पर आ जाऊगे, यह मेरी प्रोफाइल पर आऔने पद आपको क्या करना है? सबसे पहले मुझे फॉलो करना है. फॉलो कर लोगे तो उससे क्या फाइदा हुगे? आपको notifications मिलती रहेंगे, मेरी classes के. मेरी classes के notifications daily मिलती रहेंगे आपको जो भी classes लगेंगी live classes होंगी या फिर special classes होंगी उन classes का आपको notification मिलता रहेगा उसके बाद जैसे आप मुझे follow गर लोगे तो आपको अलग जैसे यापर plus courses, free courses या फिर detailed about यह सब कुछ Allah आपको डिखाई देगा तो जैसे आप free courses पर जा रहे हो तो यह free courses है मेरे कुछ जो पहले से मैंने बनाए हूँ है तो इनको आप देख सकते हो vocabulary के लिए special classes मेरी मैंने बहुत सारे लिए रखी हैं वो पहली classes आप देख सकते हो recorded version में साथ मेरी live classes भी डेली लगते हैं उनके notification आपको मिलते रहेंगे जो कि आप देख सकते हो तो आपको मुझे follow कर लेना है न कहिने उने पर तो आए आज से हम क्या करने वाले हैं उसके बारे मैं थोड़ी बात करते हैं हम daily one words पढ़ेंगे फ्रेजल वोक्स पढ़ेंगे idioms and phrases पढ़ेंगे साथ में हम करेंगे ता हिंदू की vocabulary डेली जो आईगी newspaper उसको करने वाले हैं तो चलिए शुरू करता है आज की class one words से सबसे पहले पढ़ेंगे हम one words देखे हमारे सामने कुछ words दिये हुए हैं जिनका हमको English meaning साथ में Hindi meaning भी द करकर और ऐसे दीरे-दीरे करके slide by slide हम आगे बढ़ते चले जाएंगे चलिए पहला word से discuss करना शुरू करते है अप्सकॉंडर पहला word हमको दे रखा है वह होता है एप्सकॉंडर और एप्सकॉंडर क्या होता है एप्सकॉंडर होता है one who runs away secretly in order to avoid arrest यानि की कानून की पकड़ आने से भाग निकलने वाला ठीक है आप एक word यूज़ करते हो फरार ठीक है तो आप उसके लिए भी यूज़ कर सकते हो जो फरार हो जाए कानून की पकड़ में आने से भाग निकलने वाला जो कानून की पकड़ में नहीं आए और बच के भाग निकल जाए उसको बोला जा या फिर कानून के विरुद्ध था कोई काम उसने किया और वो भाग निकला पोलिस की पकड़ से तो उसको बोला जाएगा तो यह आपका one word हो गया जब भी आप से को पूछे कि भाई one who runs away secretly in order to avoid arrest तो उसके लिए कौन सा word यूज करो गया आप उसके लिए यूज करो गया आप एपसको अंडर next आपके सामने जो word है वो है acoustics relating to sound यानि किसी चीज का आप relation अगर sound से दिखाते हो यह music में use होता है वैसे music में use होता है acoustics relating to music आप ऐसे भी कह सकते हो related to music वो आपने देखा हो कोई भी Bollywood का song आता है तो वो song आ गया लेकिन उसके कुछ महीने दो महीने बाद उसका acoustic version आता है यानि कि guitar पर उस गाने को दुबारा गये जाएगा guitar रहेगा सिर्फ background में तो इस तरीके से अलग अलग तरीके से उसका version निकाल जाए तो acoustic क्या हो गया related to music sound इस तरीके से next word हमारे पास क्या है वो है acumen acumen क्या होता superior mental acuteness यानि कि मानसिक योगता या कोशलता आप mentally कितने अच्छे हो mentally कितने अच्छे हो उस बात को पताता है यह word यानि कि आप अगर मानसिक तोर पर बहुत अच्छे हो बहुत ही अच्छे हो mentally तो उसके लिए word यूज किया जाएगा acumen superior mental acuteness यानि कि आपके लिए word यूज किया जाएगा acumen तो चलिए next word क्या है next word है हमारे पास adroit adroit word का क्या meaning होता है adroit word का meaning होता है कुशल इसका Hindi meaning होता है कुशल दक्ष इस तरीके से भी बोल सकते आप किसी भी काम में कुशल किसी भी काम या फिर कला में कुशल तो इसका English meaning क्या होगा having physical or mental skill या तो आपके पास कोई physical skill हो आप बहुत देज भाग सकते हैं आप बोक्सिंग कर सकते हैं आप high jump long jump इस तरीके सब physical आपकी कोई skill हो या फिर mental skill हो कि आप mathematical calculations बहुत fast कर सकते हैं चीजों का पता लगा सकते हैं आप जासूस बन सकते हैं बहुत अच्छे ठीक तो उसे बोला जाता अड्रोइट किसी भी skilled person को बोला जाएगा अड्रोइट जो बहुत अच्छे तरगे से skilled हैं अपने field में उसको अड्रोइट को सकते हुआ next word हमारे पास है aerial aerial का मतलब है living in air यानि की हवा मेस्थित अब आपने देखा होगा कई बार जैसे बाड़ा जाती है इंडिया में लगलग areas में तो आपको एक news हमेशा सुनाई देती है कि उस chief minister ने aerial survey किया या प्रैम मिनिस्टर ने aerial aerial survey किया ठिक aerial survey करने से मतलब है उन्होंने chopper से यानि कि helicopter से या फिर plane से उन्होंने हवा से ऊपर हवा में रहकर ही survey कर लिया कि नीचे क्या situation है हवा में इस्थित तो उसको बोला जाता है aerial next word हमारे पास है aerodrome aerodrome का मतलब क्या होता है small airfield यानि छोटा सा airfield आप कह सकते हो छोटा airport भी कह सकते हो आप इसको इससे बोला जाएगा aerodrome next word हमारे पास है aeronautics aeronautics का होगा aeronautics होता है the science and practice of designing building and operating an aircraft ठीक है किसी भी aircraft को बनाने की उड़ाने की जो science होती है उसे बोला जाता aeronautics यानि कि वो अच्छे से उड़ पा रहा है कि ने उड़ पा रहा उसका weight according to flying situations है की नहीं है किसी भी aircraft का किस हाइट पो aircraft पोड़ सकता ही सब कुछ उसके aeronautics में आता है ठीक है जैसे जैसे अभी लग्दाख में इंडिया और चाइना का face off हुआ है तो वहां हमारी air force बहुत ही powerful position में है in compared to Chinese air force क्योंकि Chinese air force का एक ही airport के सकते है airfield air strip है जो की तिबद के राके में है और जो की height पर बहुत है तो अगर उसको बहुत height पर take off करना है तो oxygen भी ज़रूरत पढ़ती है किसी भी aircraft को take off करने के लिए तो वहां oxygen जितनी height के जाओगे उतना कम रहेगा तो अपनी पूरी capacity के साथ उड़ नहीं सकता ना तो पूरा fuel ले जा सकता है ना पूरे हथियार ले जा सकता है तो इस तरीके से उसका aeronautics या फर avionics आप वहां खराब मान सकते हो situation के according तो वह जो physics से होती है जो science होती है किसी भी aircraft के ऊड़ने के लिए उसके बनाने के लिए उसके aeronautics बोला जाता है next word हमारे पास है affidavit affidavit क्या होता है एक written declaration होता है संदर या बहुत इसको आप भी बोल जानते हो ठीक इसका मतलब होता है written declaration affidavit होता है आप सुना हुआ सो और पे के affidavit पे stamp paper आप बोलते हो ठीक तो उसको बोला जाता है affidavit तो चलिए next slide पे चलते है next हमारे पास कुछ words और है affiliation है aggravate है agitate है alluvial है ally है altitude है तो यह one words पढ़ रहे हैं हम इनको आप word power के तोर पे भी देख सकते है अलग-अलग words का meaning मैं आपको बता रहा हूँ इनको one words में directly पूछ लिया जाता है कई बार paper में तो मैं आपको बता रहा हूँ तो हमारे पास word है affiliation affiliation का क्या मतलब होता है determination of a relation of something किसी का किसी से official अग्रावेट क्या होता है तो अग्रावेट क्या होता है तो अग्रावेट क्या होता है affiliation का मतलब तर relation होना किसी से official relation होना उससे बोला जाएगा affiliation अग्रावेट क्या होता है अग्रावेट होगा आपका to increase the gravity of an offense or intensity of a disease यानि कि किसी बुरी चीज़ का तीवरता या फर यानि कि उसके intensity बढ़ा देना और बढ़ा देना मान लीजिए आपको कोई बीमारी हुई और आपने क्या किया डॉक्टर की सलह लिए बिना आपके घर पे जो दो तीन दवाईया रखी नहीं थी आपने वो ले ली खुद डॉक्टर बन गए तो क्या हुआ आपके तबे सुधरने के बजाए और विगड़ गई तो किसी की यानि कि उसकी इंटेंसिटी बढ़ जाना नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है एजिटेट एजिटेट क्या होता है तो अटेम्ट तो अराउस पब्लिक फीलिंग इंट्रेस्ट सपोर्ट फॉर अगेंस्ट सम्थेंग यानि कि किसी चीज के पक्ष में यह विरूदमा अंदुल करना विरूद करना प्रोटेस्ट भी बोल चकते हो आप इसको ठीक तो नेक्स्ट वर्ड हमारे पास आगया अलूवियल अलूवियल का होता है सेंडी स्वैल डिपोजिटेट बाई रेनिंग वाटर किसी धारा द्वारा जमा की गई बलुवा ही मिट्टी अलूवियल स्वै अलूवियल उसी के लिए बुल जाएगा अलाय क्या होता है परसन इट्सटरा वो जोइंस बेदाना दार फॉर कॉमन पर्पर्पर्स यानि कि आपके साथ आपके पर्पर्पस में आपके मिशन में जुड़ने वाला आपका साथी उसको आप अलाय बोलो गया जैसे इंडिय का इंडिया का लाय रशया भी है अमेरिका भी है पाकिस्तान का लाय कौन है चाइना तो आपके साथ देने वालों को आप बोलोगे अलाय किसी कार रहे हैं मुद्धे पर समर्थन करने वाला उसे आप बोलोगे अलाय एल्टिट्यूड के होता है दा हाइट अफ सम्थिंग समद्रतल से उंचा ही होती है किसी भी जगे की किसी भी चीज की उसे बोला जाएगा altitude ठीक है तो यह हमारे वन वर्ड्स थे कुछ अब हम चल रहे हैं phrasal verbs की तरफ I hope आपको one word समझ में आये होंगे अगर नहीं समझ पाए अच्छे से तो वीडियो को दुबारा से rewind करके देखें अच्छे से समझे तो phrasal verbs की तरफ चलते हैं तो चलिए कुछ phrasal verbs हमको यहां दे रखी हैं इनका meaning और इनका use examples के तुरू हम द जवाब देना या कारण बताना किसि भी चीज का कारण बताना इसका मतलब होता है account for यानि कि आप बोलतो गहीं हैं इंडिमा सिभाब देए account is not just you are accounted for your bladder डिमीर यह निकि आप अपने बुरे वरताव के लिए जवाब दे हो तो जवाब दे हो गया इसका मतलब तो अकांट 4 का मतलब होता है किसी भी चीज के लिए जवाब दे होना एक 4 अभी आपने र multi सुना पहले। नहीं सुन लीजिये इसका मतलब क्या होता है to have a strong desire for किसी भी चीज की तीवर इच्छा होना जैसे आपकी कभी कभी तीवर इच्छा हो जाते है ना गोल गट पिखाने की तो उसको बोला चाह सकता है एक फोर किसी भी चीज की आपको तीवर इच्छा हो उसे बोला जाता है strong desire हो किसी भी चीज की कोई काम करने की उसको बोला जाएगा एक फोर एकसा example देख लेता है I am aching for making a foreign tour यानि की मुझे तीवर अच्छा हो रही है मुझे strong desire हो रही है किस चीज की विदेश गुमने के लिए foreign tour पर मुझे जाना है तो मुझे बहुत मिन कर रहा है foreign tour पर जाने का तो उसके लिए एक फोर एक फोर या आपका फ्रेजल वग को यूज कर लिए गया है next आपको फ्रेजल वग दे रखिये act up act up क्या होता है to cause pain और annoyance यानि की दर्द या परिशानी पैदा करना किसी भी चीज में दर्द या कोई प्रॉब्लम क्रिएट करना चीक अब देखिये act up अब इसका एक्जम्पल से देखते है my car started acting up again in the middle of the road यानि की मेरी car ने middle of the road water road के बीच में फिर से acting up करना शुरू कर दिया यानि की ऐसा तो है नहीं उसकी कार acting करने लग गई हो act up का मतलब होता है कोई परिशानी या problem create कर देना तो उसकी कारने problem create करना शुरू हो गया तो starting नहीं हो रही थी चल नहीं रही थी या फर कोई और दिक्कत आ गई थी गार में और कोई problem आ गई थी और कोई issues हो गये थे ठीक तो इस तरीके से act up का मतलब वज़ा था को problems create कर देना next हमारे पास है add up, add up का मतलब होता है to make sense यान कि सच या फिर उचित परतीत हो ना लग किसी चीज का आपको looks like a truth यान कि कोई चीज सच आपको दिखने लगें कि सच है सामने वाला जो कह रहा है वो सच है या situation जो भी है वो सच है या आपकी सामने कोई plan है वो सच है add up उसके लिए आप use कर सकते हो अब देखिए example में use करके देखते हैं इसको the judge charged the accused guilty because his plea simply did not add up judge ने accused को जिसके उपर आरोप लगा था उसको guilty करार दे दिया नहीं कि उसको माना कि वो दोशी है उसको दोशी करार दे दिया क्यों क्योंकि his plea simply did not add up उसकी जो plea थी उसने जो अपनी दलीले वा रखी थी उन्होंने add up नहीं किया यानि कि उसको सच साबित या सच्चा साबित नहीं किया थी इस तरीके से हो गया add up का meaning next चलते हैं next हमको दे रखा है admit of admit of का meaningful to have the scope यानि कि गुंजाईश होना आप यहां पर गुंजाईश ठीक से लिखा नहीं हुआ है मैं लिख देता हूँ गुंजाईश होना to have the scope of example में यूज करके देखते है in the age of cut road competition यानि कि आज की जमाने में जहां काटमार मचे हुए competition कितना खतरनाक है neck to neck competition है success of any company admits of no compromise on quality यानि कि किसी भी जो company है कोई भी company है उसकी success admits of यानि कि किसी भी company में यह गुंजाईश नहीं है कि वो अपनी quality पे compromise कर सके अपने product की quality पे compromise कर सके कोई गुंजाईश ही नहीं है कि कोई quality पे compromise करके कोई company successful हो सके आज के जमाने में आज के competition में ठीक तो इस तरीके साथ आपने admit of का मतलब देखा यानि कि गुंजाईश होना advice of advice of क्या मतलब है to inform officially किसी को ओप चारिक रूप यानि officially किसी को inform करना किसी को officially suit करना example देखिए please advise us of many any change of address of your correspondence यानि कि आपके कोई address वोगेरा में कोई change है तो हमको officially inform कीजिए हमको officially आप बताईए letter लिखके और जिस भी तरीके से officially बताना चाहते हैं हमको बताईए inform कर दीजिए ठीक इस तरीक से advice of का मतलब होता है किसी को officially inform करना allow of का क्या मेनिक होगा allow of का मेनिक होता है to have the possibility of किसी भी चीज़ के संभावना होना किसी भी चीज़ के possibility होना ठीक तो possibility होना इसके लिए फ्रिजल्व भी यूज होगी आपके allow of अब अब example से हम इसको, example क्या कह रहा है The present structure of unstable government allow of corrupt behavior of even petty politicians यानि कि present structure of unstable government को जो भी government unstable है उसका जो structure है वो क्या करेगा allow of वो क्या बढ़ाएगा किस चीज़ की possibility बढ़ाएगा वो बढ़ाएगा corrupt behavior of even petty politicians यानि कि जो छोटे मोटे होते है ना छोटे मोटे नेता होते है छोटे भई यह नेता बोल दो आप उनको उनके वो भी corruption करने लग जाएगे मतलब इस तरीके का problem हो सकता है तो allow of का मतलब है किसी भी चीज़ की possibility होना तो I hope आपको समझ में आया होगा है तो कुछ और देखता है फ्रिजल वर्प्स next हमारे पास है amplify on amplify on का मतलब होता है to explain in detail किसी चीज़ को विस्तार से समझाना detail में explanation करना किसी चीज़ का ठीक देखिए the expert amplified on the subject making it comprehensible यानि कि जो expert था किसी भी subject के उपर उसने क्या किया amplified on उसने इतनी बढ़िया तरीके से उसकी explanation दी detail में making it comprehensible यानि कि उसको समझने में आसान बना दिया ठीक है मेरा भई amplify on का मतलब हो गया detail में explanation देना है कि विस्तार से व्याख्या करना किसी भी topic की subject की कि next हमारे पास है answer for answer for का क्या meaning है to be responsible for यानि कि किसी चीज के प्रतित जवाब दे होना एक और पढ़ी थी हमने जवाब दे होना account for ठीक और यह हमारी है answer for answerable होना किसी के लिए example देखे कि I am not answerable for this mistake answerable होने का मतलब मैं जवाब दे नहीं हूँ इस mistake के लिए तो इसका मतलब answer for का हो गया जवाब दे होना next हमारे पास answer to answer to का मतलब क्या होगा to be equal हो यान कि किसी के भी संकश होना बराबर होना equal होना answer to होता है अब देखे एक्जाम्पल से समझने की कुशिश करता है in this present generation no actor can answer to Amitabh Bachchan ल değ की जनरेशन के जितने भी actors हैं उन्हों मेंछेक कोई Amitabh Bachchan की बराबरी नहीं कर सकता ठीक no actor can answer to यान की कोई भी actor जरेशन का Amitabh Bachchan की बराबरी नहीं कर सकता उनके संकरक्ष में हो सकता उनको इकोल नहीं कर सकता, उनके achievements में, या फर उनके legendary में, चिक? Next हमारे पास है ask after, ask after क्या हुआ? To make inquiries about the health of someone, यान कि किसी की सेहत के बारे में पूछताज करना, यान कि हाल चाल पूछना, आप बोलतो हो न, अपने normal language में हाल चाल पूछना, और भाई कैसे हो? ठीक, तो इसको बोला जाता है ask after, एक्जामपल में देखिए, I met Alka and she was asking after you, यान कि मैं Alka से मिला और वो आपके बारे में, आपके हाल चाल पूछ रही थी, ठीक, इस तरीकिस ask after का मतलब हो या हाल चाल पूछना, किसी की health के बारे में पूछना, अब देखिए, ask for का क्या मेनिंग हो रहा है, ask for का मेनिंग होता है, to demand, किसी वस्तो की मांग करना, demand करना किसी भी चीज की, अब एक्जामपल देखिए, she was asking for a high-kenner salary, यानि कि वो अपनी salary में hike की मांग कर रही थी, यानि कि वो salary में बढ़ाना चारी थी, या अपनी salary बढ़ाने की बात कर रही थी, ठीक, ask for it, ask for it क्या होगा, to invite travel, यानि कि परेशानी मूल लेने, इसको बोला जाएगा, ask for it, चलिए एक्जामपल से देखते हैं, if you are starting a business without sufficient money, you are asking for it, यानि कि अगर आप sufficient money, यानि कि आपको जितना business शुगू करने के लिए पैसा चाहिए, अगर उससे कम, पैशे में आप अपना business शुगू करना चाहते हो, तो आप क्या कर रहे हो, you are asking for it, आप परेशानी मूल ले रहे हो, ठीक, परेशानी मूल लेना, asking for, ask for का मतलब होगा, परेशानी मूल लेना, next हमारे पास है attend on, attend on का मतलब सेवा करना, to serve, next example देखें इसका, Radhika has many servants, to attend on her, यानि कि उसकी सेवा करने के लिए, Radhika के पास बहुत सारे, नह कर हैं, तो इसका answer होगा आपका, attend on का meaning होगया, to serve, यानि कि सेवा करना, इसके पर ध्यान देना, या फिर किसी सी चीज का, किसी इंसान का ध्यान रखना, example देखे, you must attend to small things, if you wish to accomplish big things, यानि कि अगर आपको बड़ी-बड़ी चीज़ें अचीव करनी है, बड़ी-बड़ी चीज़ें अचीव करनी है, तो आपको छोटी-चोटी चीज़ों का, ध्यान रखना पड़ेगा, अगर आपको लाइफ में बड़ी चीज़ें अचीव करनी है, तो आपको छोटी-चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, तो attempt to का मतलब हो गया, ध्यान देना या ध्यान रखना, next पर चलते हैं idioms and phrases की तरब I hope आपको one words and phrasal words समझ में आया होंगे तो चलिए देखते हैं electricity is gone here but no problem I'll arrange something I hope this will work okay let's go all at sea यह हमको idiom दे रखा है all at sea का क्या मतलब होता है completely confused completely confused का मतलब पूरी तरीके से confused होना ब्रहमित हो जाना इसे बोला जाएगा completely confused यानि कि all at sea इसके लिए idiom यूज के जाता है all at sea अब example से देखिए I was all at sea when I found many questions from out of syllabus in board exam यानि कि जब board exams में मुझसे out of syllabus पूछ लिए गए थे तब मैं क्या था all at sea यानि की confused था ब्रहमित था इसको बोला जाएगा ब्रहमित होना all at sea यानि की confused होना बुरी तरीके से अब देखिए next हमारे पास idiom क्या था at lower heads यानि की शत्रता की इस्तिती and dispute quarreling यानि की लडाई में होना युद्ध में होना ही दूसरे से एक दूसरे से शत्रता में होना अब देखिए example देखिए Congress and BJP are at lower heads these days आज कल Congress and BJP एक दूसरे के विरुद्ध है एक दूसरे के विरुद्ध है लोगर हैट्स ठीक है मिरे बाई इसका मतलब हो गया सत्रता की स्थिती at snail space अब snail का मतलब होता है गुंगा एक ने तो बहुत ही दीरे दीरे चलता है जानवर होता है बहुत ही दीरे दीरे चलता है तो तो उसके लिए एक idiom होगा है at snail space, यानि कि कोई भी काम अगर बहुत slow होगा, बहुत slow, very slow होगा, उसके लिए बोल दिया जाता है at snail space, यानि कि जैसे snail की pace, snail जैसे चलता है, उस space पे चल रहा है, कोई भी काम, यानि कि उसने बहुत slow-slow, बहुत दीरे-दीरे, rude cross की, at snail space, अब देखिए, next क्या दे रखा है, मार पास a man of strong, यानि कि मामूली या अबाव गरस्ताद्र, यानि कि normal, मामूली इस इंसान, a man with no voice or will of his own, a man of no substance, ठीक है, अब example से देख में, देखो, he is easily controlled by others, so we think he is a man of strong, यानि कि उसको दूसरों के द्वारा, आसानी से control कर लिया जाता है, इसका मतलब हम सोचते हैं, कि वो man of strong, यानि कि बहुत ही मामूली इंसान है, जिसको कोई बिला के, कुछ भी कह जाता है, वो man लेता है, जो कोई भी जैसा कह देता है, उसका करने के लिए, वो कर देता है, यानि कि उसके पास खुद का कुछ नहीं है, उसकी खुद की कोई will नहीं है, कोई decisions वो खुद नहीं लेता, तो उसे बोला जाएगा man of strong, चलिए next देखते हैं, next आपके पास है, at the 11th hour, यानि कि last moment, at the last moment, अंतिन समय में, example जा समझते हैं, he arrived there at the 11th hour, जैसे मान लीजिए आपकी तीन बजी की movie का show है, और आप 255 पर पहुँचते हैं, movie के लिए, तो आपके लिए बोला जाएगा, he arrived there at the 11th hour, यानि कि वो बिल्कुल last moment पे, movie स्टार्ट होने से पहले, वहां पर पहुचा, the 11th hour का मतलब हो गया, अंतिन समय में, at stake, इस का मत होता है, दाप पर, आप बोलता है, मेरी इस्जत दाप पे लगी होई है, तो at stake, जो दाप पे लगी होना के लिए यूज़ होता है, English medium, उसे बोला जाता है, at stake, at risk, और insecure, the freedom of the press is at stake, ठीक है, यह बहुत यूज़ किया जाता है, the freedom of the press is at stake, यानि कि जो पत्रकार है, प्रेस है, पत्रकार है, उसकी जो फ्रीडम हो, उसकी आज़ादी है, at stake, यानि कि वो दाप पर लगी होई है, ठीक, at sixes and sevens, यानि कि अस्त ब्यस्त होना है, disorder में होना किसी भी चीज का, उसके लिए कोई इस situation में, अगर idiom use कर रहा होगा, तो उसके लिए use किया जाता है, at sixes and sevens, ठीक, अब इसको examples हैं समझते देखे, I am really at sixes and sevens, overtaking the new job, यानि कि मुझे कोई नहीं job offer की गई है, लेकिन मैं confuse दूँ बहुत बुरी तरीके से, कि मैं लूँ या ना लूँ, द इसके बोलूँगा, I am really at sixes and sevens, यानि कि मैं बहुत ही अस्त व्यस्त हूं, overtaking the new job, ठीक, चलिए, next देखे, apple pie order, बिल्कुल ठीक हालत में, यानि कि in gold condition, किसी भी चीज की condition के लिए उसको बताना हो, तो आपके लिए use करने के लिए idiom दिया हुआ, एक apple pie order, इसको use कर सकने है, example से देखते हैं कैसे use करना होता है, इसको example में, when my father returned from the office, जो मेरे पिताजी, मेरे father office से बापस घर आए, it was a pleasant surprise to see his room and apple pie order, तो उनका जो रूम था, वो एक दम बड़िया तरीके से जैसा होना चाहिए, अच्छी तरीके से रखा हुआ था, रूम को, अच्छी तरीके से रखा तरीके में सारी चीज़ें अपनी अपनी रखे हुई थी, तो उसको क्या वो लोगा, pleasant surprise to see his room and apple pie order, यानि कि apple pie order, यानि कि हर चीज बिल्कुल सही हालत में थी, उनके लिए वो surprise था, वो office से वापस आए, at a pinch, यानि कि समस्या में होना, किसी भी problem में होना, इसका मतलब हो गया at a pinch का problem में होना, देखिए, example क्या किया रहा है, we should help our friends when they are at a pinch, यानि कि जब हमारे दोस्त, problem में हो, तब हुनकी मदद हमको करने चाहिए, यानि कि बिल्कुल सही बात है, जब हमारे दोस्त प्रब्लम हो, तो हम उनकी मदद करेंगे, जब हम प्रब्लम में हो, तो हमारे दोस्त हमारी मदद करेंगे, इस देखिए, at arm's length, यानि कि दूर रखना किसी चीज़ को, उसके लिए उसके जाता है, at arm's length, यानि कि avoid becoming too friendly, किसे बोलता न, जादा दूर रहे, जादा पास में मता हो, दूर रहो, दूर रहे के बात करो, तो सब बोला जाता, at arm's length, दोस्ती ना रखना, इस तरीके से भी ब दोस्ती नहीं करते, आप उनको थोड़ा दूर रहते हो, उसे बोला जाएगा, at arm's length, ये देखिए, अब हमारे पास एक word, idiom दिया हुआ, at ease, at ease, आपने इसका बहुत यू सुना होगा, free from pain and anxiety, इसका मतलब उता चिंता रहे तो, आप वो, example में देखते हैं, इसका, he didn't feel completely at ease in the strange surroundings, and strange surroundings में, अजीब अजीब उसके आसपास का वाता बरनता, उसमें क्या क्या हुआ, क्या हुआ, उसने completely at ease, completely उसने चिंता रहत, feel नहीं किया, जैसे मानलों, आप कहीं, पहली बार नहीं जगे पर जाते हो, what time was, आपको अजीब सा लगता हूँ, कुस दिन बहुत से in the strange surroundings, at ease का मतलब हो गया, आपका चिंता राहत, free from tension, ओके भाई, अब देखिये, अब देखिये, next के आदे रहा, advanced fingers ends, यानि की, advanced fingers end का मतलब हो, completely हर चीज का knowledge हो, पून रुप से हर चीज की जानकारी हो, to have complete knowledge, उसके लिए यूज़ के जाता है, advanced fingers end, आप जैसे केते हैं, मेर fingertips पे हैं सारी चीज है, fingertips का मतलब है, आपको अच्छे से knowledge है, उस चीज के बारे में, उस topics के बारे में, ठीक, आप बहुत यूज़ करते हैं, बाई, यह चीज है न मेरे fingertips पे, यहनको तो मैं exam रहेंगी, तो फटा फट कर दूँँ, तो finger, at the fingers end, इसका मतलब यह हो गया, आप का पूंट रूप से जानकरी हो ना, example में देगे, he keeps the current at his fingers ends, वो current को अपने fingertips पर रखता है, current को मतलब आप current affairs ले सकते हो, यानि कोई aspirant है, current affairs really पढ़ता है, अच्छे से पढ़ता है, तो उसको क्या है current affairs, जो कि इस महिने के हैं, पुराने मंद के हैं, यह एक साल के हैंपे से तो उसको tips पर आ रहा है, आप बोलता है, तो उससे बोला जाएगा, at once fingers end, next है, at once with end, यानि की चकित हो जाना, puzzled हो जाना, confused हो जाना, ठीक है, pre-plagged, यानि की, अचमित हो जाना, अस वो जाता है, उसको बोला जाता है, at once with end, आप देखे, example से समझे, सोचे से, my father was at wit's end, when he lost his wallet in that unknown town, and had no money at all, यानि की, मेरे पिताजी, बहुत ही जादा अचमित हो गए, जब अन्नोन टान में, की अंजाने शहर में, अपना wallet, खो दिया, अपना जो भी, wallet था, जो उसमें पैसे थे, वो खो दिया, और उनके पास कोई पैसा नहीं बचा, ठीक, तो इसका meaning हो या आपका puzzle होना, चकित हो जाना, या फिर प्रिप्लेक्स, रचमित हो जाना, अब देखिए, 20th August e vocabulary हम देखेंगे, 20th August को जो भी vocabulary आई थी, दा हिंदू मैं, वो देखेंगे, देखेंगे, पहला word था वहाँ पर, evacuate, evacuate एक वाब होता है, इसका मतलब होता है, खाली करना, इसका आप बोल सकते हो किसी भी चीज को remove करना कहीं से भी, ऐसी भी आप बोल सकते हो, ठीक, आपने बहुत सुना होगा कि किसी भी building में आग लग जाती है, तो वहाँ से लोग पचाया जाता है, उसको बोलता है, evacuation चल रहा है, इस तरीके से बोला जाता है, तो evacuation का मतलब होता खाली कराना, synonyms से इसके क्या होगा, clear करना, move out, किसी को निखालना वहाँ से, clear करना किसी situation को वहाँ से कोई, जो भी लोग होगा, वहाँ से हटाना, जैसे crime scene होता है, कहीं पर crime होगा, तो वहाँ police आपको लोग हटा देती है, तो crime scene clear किया जाता है, तो evacuation बोल सकते हैं, इसका families were evacuated from their home, याना कि बहुत सारी जो families थी, उनको evacuate किया गया, बचाया गया, खाली कराया गया उनके घरों से, घरों को, ठीक है, उनके घरों से, अब अगला word है हमारे पास, defer, यह होता है एक word, इसका मतलब होता है, किसी की योग्यता, किसी की capability, ability है, उसको स्वीकार करना, उसक किसी के सामने yield कर देना, yield का मतलब basic है जुगना होता है, अब जुगता कब है एक सामने वाली क्या गए इंसान, जब उसको अपने से बड़ा माल लेता है, अपने से जाधा capable माल लेता है, synonyms का होते है, submit करना, give way देना, ठीक, entonyms क्या होगा, stand up to, ठीक, इसके, अब यह तो किसी के सामने जुग गए, जुगने का opposite का होगा, किसी के सामने खड़ा हो जाने हो जटके, stand up to, यह इसका enternem हो गया, example दीए, he defer to trace us superior knowledge, यानि कि उसने क्या कि आपने आपको defer कर दिया, आपने आपको yield कर दिया, जुगा दिया, उसकी सामने अपने आपको surrender कर दिया, किस के सामने, Teresa के सामने उसकी superior knowledge के लिए, उसकी superior knowledge के लिए, next हमारे पास word है, don't children, यह noun होता है, इसका meaning होता है समस्या, problem, right, तो इसके synonyms क्या होगा, difficult, boundary, ठीक, अब इसके enternym क्या होगा, solution, अब समस्या का opposite क्या होगा, समाधान, हिंदी में बोले न, तो समस्या का opposite होगा, समाध इसका enternym होगा, solution, problem का enternym होगा, solution, example, देखे, one of the most difficult concordance for the experts, यहने की बहुत, कोई भी problem थी, बहुत ही difficult थी, जितनी भी उनके पास, बहुत सारी की जटल समस्या थी, उनमें से कोई एक जटल समस्या के बारे में बात हो रही है, उसके लिए बोला जाएगा, one of the most difficult concordance for the experts, ठीक है, consummate, इसका क्या मतलब होता है, यह होता है, इसका मतलब होता है, यानि कि perfect, perfect वज़ यूज़ उसके लिया यह भी उसकर सकता है, इसका synonym क्या होगा है, exemplary, supreme, enternym क्या होगा, imperfect, अब perfect का enternym आपको imperfect मे लेगा, example देखिए, she dressed with consummate, elegance, यानि कि उसने बहुत ही perfect elegance के सा जो भी पहना, बहुत ही शांदर पहना, ठीक, इस तरीके से यह आपका हो गया, next क्या है, hurl, hurl का मतलब होता है, किसी भी चीज़ को बहुत तेजी से फैंकना, किसी की तरफ, throw, throw करना, ठीक, synonyms होगे, toss, यहनि कि toss करना भी किसी भी चीज़ को फैंकना, जैसे आप coin को फैं जैसे के fling का मतलब यही होता है, किसी चीज़ को फैंना, antonyum का मतलब हो गया, किसी चीज़ को catch करना, throw करना, catch करना, एक दूसरे का antonyums होता है, ठीक, तो cricket में भी आप यूज़ कर सकते हैं, उसको, Reuters held a breakthrough the windscreen, यानि कि जो खिड़की थी, उसके उसमें से एक इंट या फिर एक पत्थर भेका, किसने ए राटर्स ने, दंगा ही होना, ठीक, चलिए, और next देखिए, Maverick, Maverick होता है, नाव, इसका मतलब होता है, व्यक्ति वादी, इंडिविजिलिस्ट, जो सिर्फ खुद खुद किया, फिर किसी एक इंडिलिजिल की बात करे, इसका मतलब, इसका synonymous का क्योंगा, non-conformist, free spirit, अंटर्निम क्योंगा है, conformist, example देखिए, he is the maverick of the senate, यानि कि वो senate का maverick है, और senate में, जैसे हमरे विधान सभा अगेरा, अगेरा, सनसभा अगेरा होती है, वैसे, जहां presidential rule चलता है, जैसे अमेरिका अगेरा है, वहां एक senate होती है, lower house, आपर house होता है, वैसे उनक है, एक senate होता है, ठीक है, तो उसके बला होता है, he is a maverick of the senate, यानि कि अकेला, एकला होता इंसान है, जो senate में, किसी भी मुद्धी को प्रभूल सकता है, इस तरीके से sense में उसकर सकते हो, इसको आप, नैस देखिए, opposite, ठीक, अब आपने एक opposite दिखा होगा, और यह है, opposite, बह उचित नहीं होता है, इसका meaning होता है, अनुचित, ठीक, देखिए, synonyms होगा, इसके, pertinent, applicable, एंटोनिम क्या होगा, appropriate, एंटोनिम होगा, appropriate, example का होगा, इस state होगा, opposite कर से, quotation, उसने क्या, opposite quotation, यान कि एक अनुचित quotation, state की, repeat क्या होगा, verb है, खंडन करना है, नहीं होता है, refute का, देखिए, synonyms क्या होगा, इसके, deny, disapprove, confirm, example देखिए, he had to rebute charges of acting for the convenience of his political friends, जैने की, उसको rebute करने थे, खंडन करना था, of acting of the convenience of his political friends, उनके, political जितने ही friends है, उनके, उनके उसको support किया, उसके लिए, उसको खंडन करना था, साइट, साइट का मतला होता है, उद्धरन देना, quote करना, ठेक है, इसका synonym होगया, reproduce करना, mention करना, antonym होगया, conceal करना, example देखिए, authors who are highly regarded, but they appear, stand to be cited, यानि कि, जो highly regarded, जो authors हैं, उनको cite किया जाना चाहिए, cite किया जाना चाहिए, उनको quote किया जाना चाहिए, उनको कितनी बड़ी-बड़ी बातें बोल रही हैं, उनको बताया जाना चाहिए, देखिए, फ्लेक क्या होता है, फ्लेक का मतला होता है, अलोचना, criticism, synonyms के होगया, censure, disapproval, antonyms होगया, approval, example देखिए, you must be strong enough to take the flag if things score होगया, यानि कि आप, कोई भी अगर घड़गड होती है, तो आपको क्या घरना चाहिए, you must be strong enough to take the flag, यानि कि आपको आलोचना, criticism, सुनने के लिए, तैयार होना चाहिए, तो यह हमारी Hindu vocabulary बे होगी, तो आप जैसे देख पा रहे हैं, पर current affairs के लिए भी हमारा channel है, लग English के लिए भी है, reasoning के लिए है, maths के लिए है, defense exams intense के आप देख सकते हैं, SXC exam intense, अगर गोई SSE की preparation कर रहा है, और अब मुझे देख रहे हैं, defense exam quest पर, देखे, तो आपको क्या करना हुआ, इस channel को subscribe कर लीजिए, bell icon दबा दीजिए, जिससे आपको notification मिल जाए, अगले आने वाले lectures के बारे में, ठीक है मेरे भाई, अने अकेडमी पर मुझे follow करें, विकास राजपाथक सर्च करें, चले मैं आपको बता देता हूँ, आप मुझे कैसे पूर सकते हैं, अने अकेडमी पर, देखिए, आपको सर्च करना है, अने अकेडमी पर जाका विकास राजपाथक, वहाँ आपको मेरी profile दिखेगी, आप मुझे follow कर लें, और मेरे सारे notifications आपको महाँ मिल जाए करेंगे, अप पर, लेकिन आपको एक चीज़ के ध्यान रखना, NDA category में जाके मुझे सर्च करें, defense की preparation कर रहे हैं, आप लोग, तो आपको यह चीज़ों के बारे में अक्चली पता होगा, तो आप वही पढ़ रहे होंगे, तो आप जाके सीधे मुझे follow कर सकते हैं, और plus subscription अगर कोई लेना चाहिए, अब मैं suggest करूँगा कि आप ले, 24 months या फिर 12 months का आप minimum ले, यह वाल अप्लान आप ले, इसमें 10% का आपको discount भी मिलेगा, वो कैसे मिलेगा, वो मिलेगा, वो मिलेगा आपको, विकास रण, यह promo code आप जब apply करेंगे, तो आपको 10% discount मिल जाएगा, यह discount मिलने का फाइदा हि और आप सारे के सारे courses जो भी हैं, वो access कर पाऊगे, plus मैं जितने भी आपके जिस भी category के लिए आप subscription ले रहे हो, उस category में जितने भी plus courses चल रहा हूँगा, वो सब के लिए आप access कर पाऊगे, वो सब के लिए आप हमसे जोड़ सकते हैं, और हमारे आगयाने वाली videos या फिर lectures का आपको notification मिल जाएगा, तो thank you so much, जैसे आज हमने वो cap की class ली है, ऐसे ही वो cap की sessions आपके लिए continuously मिलते रहें, मिलते रहेंगे, तो videos को like करें, share करें, अपने दोस्तों को साथ share करें, जैसे उनको भी फायदा हो, और channel भी group है हमारा, तो channel को subscribe करना बिलकुल ना भूले, thank you so much जाएगा आएगा हो आपकि ना लो उनको स्कारपे हाईगा हमारा बिलकुल ना भी।